नमस्कार दोस्तों, मैं रेखा स्वागत करती हूँ आपके अपने ही cooking channel SK simple food पे। तो मुझसे जुड़े रहने के लिए मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया उनका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। जो मेरे चैनल पर पहली बार है, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ दोस्तों ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन दबाएं। इससे होगा ये कि मेरी कोई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचेगी। आपके प्यार से कारण यहाँ तक आई, चाहती अपना प्यार से हमेशा मेरे साथ रखें। तो दोस्तों Makarsankranti के लिए मैं लेकर आई हूँ til ke laddoo और ये बहुत ही आसान है। तो चलिए देखते हैं इसके लिए क्या-क्या चाहिए। तो हम ले लेते हैं तिल, साथ में लेंगे हम नारियल और इलायची दो, और लेंगे हम गुड़, साथ में हम लेंगे घी। घी हमारा तीन से चार चम्मच होगा। तो एक पैन ले लेते हैं और हम तिल को भूनेंगे। ये मेरा भूरे रंग का तिल दिख रहा है, ये सबसे अच्छा होता है। आप इसकी जगह काले तिल को लीजिए, वो ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। एक बिल्कुल सफ़ेद तिल होता है, खाने में तो स्वाद आता है पर वो फ़ायदेमंद कम होता है। तो चलिए इसे भून लेते हैं। इसमें से थोड़ा सा मैं तिल निकाल के रख लूँगी, बाद में इसके चूरे में मिक्स करूँगी। तो ये ठंडा करके हम तिल को इलायची के साथ पीस लेते हैं और कद्दूकस कर लेंगे हम गुड़ को, या फिर तोड़ लेंगे या हम मिक्सी जार में छोटे-छोटे टुकड़े करके पीस लेंगे। तो चलिए एक लेते हैं बर्तन, हमारा सारा कुछ हो चुका है तैयार। तो इसमें डालते हैं हम जो तिल का बुरादा है जिसको हमने पीसा था वो, और नारियल का बुरादा, और साथ में हम इसमें डालेंगे घी। तो घी, ओ सॉरी गुड़, तो गुड़ डालने से पहले इसे मिक्स कर लेते हैं। और ये गुड़ है, गुड़ को आप कद्दूकस कर ले, किसी भारी बर्तन से, ए, सामान से इसे तोड़ ले, जैसे आपको सुविधा हो। तो इसे मिक्स कर लेते हैं अच्छी तरीके से दबाते हुए। हमने इसमें चाशनी नहीं बनाया है, इसलिए हमें इसको अच्छी तरह तरीके से घी, गुड़ को तिल के साथ मसलना है, ताकि तिल का जो तेल होता है वो छूटे और गुड़ के साथ ये बाइंडिंग हो। तो इस तरीके से हमें दोनों हाथ से रगड़ते हुए इसको अच्छी तरीके से मिलाना है। तो ये देखिए लड्डू की तरह बंध रहा है, लेकिन अभी मैं डालूंगी इसमें दो से तीन चम्मच घी, क्योंकि अभी ये कम बन रहा है, भुरभुरा है। तो अच्छे से लीजिएगा दो से तीन चम्मच घी। घी ज़रूरी है सर्दियों के लिए। और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे, जैसे हमने पहले दोनों हाथों से रगड़ के मसला था वैसे। और ये देखिए लड्डू बनने लगा है। तो अब जो मेरे पास जो हमने तिल रखा था अलग से भून कर, उसको हम इसमें मिला देंगे और फिर से हम इसे अच्छी तरह से मिला लेते हैं। मिला के हम इसकी लड्डू बनाएंगे।
और ये लड्डू बहुत अच्छे लगते हैं, बिना मेहनत के। जो बिगनर बच्चे हैं उनके लिए til laddoo बहुत ही आसान है बनाने के लिए। गुड़ के लिए हमेशा याद रखें, या तो उसे कद्दूकस कर लें या उसे किसी भारी बर्तन से तोड़ लें, बिल्कुल बारीक। तो ये देखिए बन रहा है लड्डू, तो ये टूट नहीं रहा। अगर हम अच्छे से नहीं मसलेंगे, घी नहीं डालेंगे तो ये भुरभुरा सा रहेगा। तो इस तरीके से हम लड्डू सारे तैयार कर लेते हैं। आपका भी कोई तरीका हो इस तरीके से आसान लड्डू बनाने का तो मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि आप कैसे बनाते हैं लड्डू। तो ये बिगनर बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा रेसिपी है, तो आप भी बनाइए, खाइए इस Sankranti में। और Sankranti में तिल का बहुत महत्व होता है। आपका भी कोई रेसिपी है तो ज़रूर एक बार शेयर करिए मेरे साथ। तो चलिए मिलते हैं नए रेसिपी नए वीडियो के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।